Stock Research Center आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Indian Oil Corporation Limited के स्टॉक के बारे में जो Q4 की जो अर्निंग है वो यहाँ पे कंपनी की तरफ से रिलीज कर दी गई है तो चलिए यहाँ पे देखते हैं जो Q4 की अर्निंग है वो यहाँ पे कैसी आई है Final Dividend भी यहाँ पे कंपनी ने Announce किया है The Final Dividend 70% 7 रुपए पर Equity Share का यहाँ पे Final Dividend भी यहाँ पे कंपनी की तरफ से Announce किया गया है तो वो चीज़े भी यहाँ पे Mention कर देता हूँ आज आते हैं कंपनी के जो Result है यहाँ पे Consolidated Result है उसको यहाँ पे देखते हैं यह Standalone Result है Directly आते हैं Consolidated Result में तो आपको चीज़े पता चलेंगी कि जो नंबर है कंपनी के वो यहाँ पे कैसे आए Consolidated Addicted Financial Result तो यह जो Value दी गई है यहाँ पे यह करोण में दी गई है तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जो Total Income from Operation आया है वो यहाँ पे किता आया है 2,25,000 करोड के आसपास Last quarter यहाँ पे 2,28,000 करोड के आसपास आया था और last year के सेम quarter में 2,31,000 करोड के आसपास आया था तो Q on Q basis पे यहाँ पे क्या हुआ है जो Total Income है वो यहाँ पे कम हुआ है और Y on Y basis पे भी यहाँ पे जो Total Income है वो कम आया है तो यहाँ पे कंपनी थोड़ा सा इस बार जो कंपनी का Income है वो थोड़ा सा Business कम हुआ है Total जो expenses की बात करें यहाँ पे 2,17,000 करोड के आसपास है Last quarter यहाँ पे 2,16,000 करोड के आसपास थे Business कम हुआ बढ़ खर्चे बढ़ गए फिर भी और Last quarter Last year के सेम quarter में 2,18,000 करोड के आसपास थे तो quarter on quarter देखो यहाँ पे business कम हुआ है जबकि यहाँ पे जो expenses हैं वो यहाँ पे बढ़ गए है तो वो चीज़ यहाँ पे clear cut नजर आ रही है इससे क्या होगा कि यहाँ पे जो profitability है वो यहाँ पे थोड़ा सा तेजी से डाउन होगा Profit before tax के अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे profit before tax देख सकते हो किता आया है 419,99 करोड के आसपास और Y on Y basis पे तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डेंट यहाँ पे IOC की stock में देखने को मिल लहा है नेट profit की अगर बात करें तो नेट profit भी यहाँ पे decline हुआ है नेट profit यहाँ पे 2487 करोड हो गया है जबकि last quarter यहाँ पे 2224 करोड था और last year same quarter में 10,800 करोड के आसपास यहाँ पे net profit था तो net profit भी यहाँ पे अच्छा तेजी से यहाँ पे erode हुआ है और quarter on quarter basis पे भी यहाँ पे decline हुआ है और year on year basis पे भी यहाँ पे जो net profit है वो यहाँ पे गया है तो number यहाँ पे थोड़े से weak side है market और डियाक्ट कर चुका है तो market यहाँ पे negative जो Indian oil corporation के number को लिया है आपको number कैसे लगे comment box में comment करके बता सकते हैं वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like करें चैनल पे नएवने चैनल को subscribe करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में